हेलो गाइस, मैं Danish Jamal आपके jute handicrafts official YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। देखिए <clears throat> आज मैं आपको जूट की scenery को कैसे बनाते हैं, उसकी कैसी पेस्टिंग करके कैसे फिनिशिंग करते हैं, उसके बारे में कुछ आप बात करूंगा, आपसे दिखाऊंगा कैसे तैयार करते हैं। और देखिए रात हो गया है और हम अब आ गए हैं अपने वर्कशॉप में, जहाँ पे जूट से संबंधित काम होते हैं। और मैं आज आपको दिखाऊंगा कि जूट को कैसे बनाया जाता है, जूट को बनाने के लिए क्या-क्या रॉ मटेरियल का ज़रूरत पड़ता है। वैसे जूट को रॉ मटेरियल के लिए तो सबसे पहले रॉ मटेरियल से सीरीज़ को तैयार कर लेते हैं मशीन पे, बट इस टाइम में आप तो मशीन दिखा नहीं रहा हूँ, बट आपको दिखा रहा हूँ कैसे पेस्टिंग करते हैं और उसकी डिज़ाइंस कैसे तैयार करते हैं। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ वर्कशॉप में। हाँ तो देखिए हम आ गए अपने वर्कशॉप में, जहाँ पे ये देखो जूट का काम हो रहा है। इसे हम पेस्टिंग बोलते हैं। पेस्टिंग करके डिज़ाइंस को तैयार करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि पेस्टिंग करने से पहले ये कैसे दिखते हैं। ये देखो ये scenery है, जिसको ये मशीन पे तैयार किया जाता है और मशीन पे तैयार करने के बाद इस तरह हो जाता है। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक कच्चा आइटम है जो बना हुआ है। ये देखिए ये आइटम, इसको सबसे पहले मशीन पे लाते हैं, मशीन पे इसको तैयार कर लेते हैं और तैयार करने के बाद इसकी छटाई हो जाती है, इसमें सफाई की जाती है और सफाई करने के बाद ये डिज़ाइन तैयार हो जाते हैं। और डिज़ाइन तैयार होने के बाद इस पे अलग से इस प्रकार से डिज़ाइन बनाए, जैसे खिड़की हो गए, दरवाजे हो गए, मकान के जो नक्शे होते हैं जैसे बनाते हैं, और सब डिज़ाइन बनाने के लिए इस पे पेस्टिंग के पेस्टिंग करके इसको डिज़ाइन को उगारा जाता है। तो आइए हम दिखाते हैं। देखिए ये भाई इसको काम को कर रहे हैं। देखिए इसमें ये रॉ मटेरियल जैसे रेशम की बनी हुई छड़ी है, इसका प्रयोग कर रहे हैं। और ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि कलर कलरफुल में छड़ी है और इसमें पेपर लगा हुआ है। पेपर पे इस छड़ी को फेविकोल से पेस्ट कर रहे हैं और डिजाइन्स तैयार कर रहे हैं। तो आइए मैं दिखा रहा हूँ आपको। देखो सबसे पहले ये रेशम की छड़ी रखी हुई है। ये देखिए वाइट रेशम, वाइट रेशम से तैयार की जाती है ये छड़ी। सबसे पहले इसको डिज़ाइन बनाने के लिए इस पे फेविकोल लगाते हैं, फिर उसके बाद इस पे पेस्टिंग करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि पीछे बहुत कलरफुल में डिज़ाइंस में, ये देखो इस पे डिज़ाइंस बने हुए हैं। ये, ये देखो इस पे डिज़ाइंस बने हुए हैं। इसको बनाया जाता है रेशम से और कलरफुल डिज़ाइन में छड़ी तैयार हुई है। ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, भाई बना रहे हैं पीस को, scenary को कैसे अपनी कलाकारी से तैयार कर रहे हैं। देखिए, इसमें एक सीजर्स का प्रयोग होता है, जिसे कैंची बोलते हैं। ये कैंची से काट रहे हैं इसको। सबसे पहले इस, इसको फेविकोल लगा लेते हैं इस छड़ी में। जैसे देखिए बाजू में इनके डिब्बा रखा हुआ है, जिसे आप ग्लू, फेविकोल, कुछ लोग पेस्ट करते हैं, पेस्ट का आइटम है ये। ये है फेविकोल, फेविकोल है जिससे ये छड़ी के ऊपर देखो ये लगाए हुए हैं। ये देखो इस पे फेविकोल लगा हुआ है। फेविकोल लगाने से इसमें चिपक, चिपकता है इसी की वजह से। तो देखिए मैं आज आपको लाइव दिखा रहा हूँ कि कैसे बनाते हैं, ये कैसे तैयार करते हैं scenary को। आज मैं एक आप पूरा वीडियो दे रहा हूँ आपको तैयार करके कैसे बनाते हैं। तो देखिए ये डिज़ाइंस को तैयार कर रहे हैं। छड़ी जिसमें फेविकोल लगा हुआ है, रंग बिरंग की छड़ी है और इस पे ये देखो जाली बांध रहे हैं। मकान में जैसे जाली होते हैं, ये जाली तैयार कर रहे हैं। ये देखो इसमें फेविकोल जो एक्स्ट्रा लगे हैं, फेविकोल को बराबर करके इसको कैंची से काट के ये देखिए, देखिए सर इसको jutewallhanging बोलते हैं इसको। ये दीवार वगैरह पे सजावट के लिए लगाया जाता है, बड़े-बड़े ऑफिसों में, घर में लोग प्रयोग करते हैं इसको और ये बहुत महंगी जाती है और इसका बहुत डिमांड रहता है विदेशों में। देखिए ये देखिए इसको फेविकोल के इसको लगा के बराबर कर लिए और जो शेष फेविकोल उसमें एक्स्ट्रा लगा हुआ है उसको डिब्बे में लगा दिए। देखिए, देखिए ये कैसे तैयार कर रहे हैं। इस पे ये डिज़ाइंस जो ये सब बनी हुई है कलरफुल, ये जूट की बनी हुई है। ये देखो ये जूट है, ये रॉ मटेरियल जूट का आता है। जूट को पहले रॉ मटेरियल को कच्चे को रंगते हैं, कलर बनाते हैं। कलर बनाने के बाद इसको सुखा देते हैं धूप में, फिर ये कलर हो जाता है। उसके बाद इसको मशीन पे लगाया जाता है। मशीन पे ये कारीगर होते हैं, इसकी बुनाई करते हैं। डिजाइंस जैसे डिजाइंस बना के उनको दिए जाते हैं, इस डिजाइंस को बुनना है, उससे डिजाइंस तैयार करते हैं। और उसके बाद इसमें ये इसमें छटाई भी होती है। इसमें ये देखो ये जो बना हुआ है ये खजूर डेट का पेड़ है, खजूर है ये, इसको पेड़ को बनाया जाएगा। अभी अभी तो पेड़ बना नहीं हुआ है और इसे तैयार होने के बाद बनेगा। ये देखिए कैसे, ये देखो ये है कलाकारी, कैसे तैयार करें। देखिए देखिए ये डिज़ाइंस वाला जो छड़ी है इसको मकान के ऊपर लगा रहे हैं। देखिए तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, काफ़ी मेहनत और मशक्क़त के बाद ये डिज़ाइंस तैयार हो जाएँगी। हम्म, इसमें देखिए, और ये जो छड़ी, ये बाउंड्री मारा हुआ है, जैसे ये पेड़ और किसी किनारे कटबंधा बांध देते हैं वैसा बना हुआ है। ये डिज़ाइन देखिए, इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। और रात के करीब नौ बज रहे हैं और नाइट शिफ्ट में काम हो रहा है वर्कशॉप में। देखिए ये तैयार हो रहा है आइटम। तो आइए हम इसके बारे में आपको कुछ बता देते हैं। जैसे ये <clears throat> आइटम तैयार हो जाएगा, तैयार होने के बाद इसको बाहर भेजा जाता है पार्टी वगैरह के लिए, जो भी ऑर्डर देते हैं उनको दिया जाता है ऑर्डर को तैयार करने के बाद। चलिए ठीक है भाई, देखो बना रहे हैं इस डिज़ाइन को, फिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। एक डिज़ाइन बनी बनाई हुई है, जैसे ये देखिए, ये सब कच्चा माल रखा हुआ है। देखिए ये सब, ये देखिए ये एक डिज़ाइंस बनी हुई है और इस डिज़ाइंस को गन फैक्ट्री बोलते हैं, गन फैक्ट्री डिज़ाइन है। ये देखो, ये पेस्टिंग करने के बाद जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है पेस्टिंग का, ये डिज़ाइन कुछ ऐसे देखने को मिलती है। देखिए क्या खूबसूरत डिज़ाइन है। देखिए इस पे ये देखो भाई साहब ने कौवे भी उड़ा दिए हैं इस पे, चील जिसे चिड़िया बोलते हैं, चिड़िया उड़ रही है। ये देखो ये खिड़की बना दी है, ये खिड़की है, ये चिमनी है धुआं वगैरह निकलने के लिए। ये देखो ये लाइट्स बत्ती बोलते हैं जिसे, घर के बाहर बत्ती लगाते हैं। ये देखिए नाव है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं काफ़ी बेहद खूबसूरत बनाया है इन्होंने, अपने कलाकारी को प्रयोग किया है। ये देखिए, तो देखिए ये जिसमें लगभग सभी काम हो गए हैं, कुछ खिड़कियां और दरवाज़ा बाकी हैं बनाने के लिए, बाकी सब कंप्लीट हो गया है काम।
देखिए कितना खूबसूरत मकान बनाया इन्होंने। ये डिजाइन्स तैयार होने के बाद पूरा दारोमदार भूमिका इन्हीं कारीगरों की होती है, जो इसको पेस्टिंग करके बेहद खूबसूरत बना देते हैं। इन्हीं की मुख्य कलाकारी, एक तो कलाकारी ये देखने को मिलेगी आपको मशीन पे, जो कारीगर इस मशीन के डिज़ाइंस को तैयार करता है, और दूसरा इन कारीगर भाई लोग का है जो ये पेस्टिंग करते हैं। देखिए ये पेस्टिंग कर रहे हैं, ये खिड़की बना रहे हैं। देखिए ये खिड़की, जैसा कि आपको देख पा रहे हैं कि खिड़की में एक दरवाज़ा खुला रहता है, वैसे खुला हुआ आकार का एक डिजाइन्स बनाएंगे ये। देखिए ये डिजाइन्स बनाती हैं। इसमें एक दरवाजे का पल्ला खुला हुआ है, ये काट देंगे, ये तैयार हो गया खिड़की बन के। ये देखिए काफ़ी मेहनत करने के बाद तो इसको तैयार किया जाता है। इसमें देखो कलरफुल सभी प्रकार के प्रयोग है। इसमें बत्ती भी लगी हुई है, दरवाजे हैं, बत्ती है, सबका प्रयोग किया हुआ है। ओवरऑल देखें तो इस डिज़ाइन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। ये सब कुछ दर्शा देता है ये डिज़ाइंस कि इस मकान में खिड़की, दरवाजे और आस पड़ोस में देखो ये लगा हुआ है, ये एक बत्ती है, ये आप सब कुछ दिख जाएगा आपको। देखिए आज आपको यूट्यूब पे पहली बार इस प्रकार की कलाकारी देखने को मिलेगी, जो शायद ही कोई वीडियो अब तक अपलोड किया हो। देखिए यहाँ पे तो मैन्युफैक्चरर ये जो बनाते हैं, यहाँ से आप माल लेंगे तो बहुत सस्ता पड़ेगा। बाकी बहुत से लोग इनसे माल लेकर बेचते भी हैं। तो आज मैं आपको एक मैन्युफैक्चरर के पास लाया हूँ जो ये माल बनाते हैं। देखिए इस कैसे माल बनता है यहाँ पे। देखिए इस माल को तैयार किया जाता है। लगभग में ये सब काम कंप्लीट हो गया है, बस जल्दी ही पूरी हो जाएगी। ये शेष एक खिड़की और एक दरवाज़ा बाकी रह गया है। देखो ये फेविकॉल का प्रयोग कर रहे हैं, इस पे लगा रहे हैं पेस्टिंग करने के लिए। ये देखिए ये रेशम की जो छड़ी है उसको फेविकॉल से लगा रहे हैं ताकि ये फेविकॉल इस पे चिपक जाए। हम्म, देखिए ये तैयार हो गया। ये फेविकॉल देखिए उसमें देखो ये पहले से चिड़िया का नक्शा काट कर रखे हुए हैं, बना कर रखे हुए हैं। चिड़िया चिड़िया जैसा दिखता है, जैसा कि मैं आपको पहले वीडियो में, वीडियो से पहले आपको दिखाया था, एक डिज़ाइंस में उड़ रही थी चिड़िया, वैसे ही देखो लगाएंगे ये। ये देखो ये आसमान में चिड़िया उड़ता हुआ नजर आएगा। ये देखिए, हाँ ऐसे मानो लग रहा है जैसे सच में चिड़िया उड़ रही हो। ये देखिए, ये ये होती है भाई कलाकारी। ये चीज़ सब मार्केट में डिजाइंस को ऐसे बना दिए हैं ये कि मार्केट में रखने के बाद कस्टमर ना चाहते हुए भी इस खरीद लेगा। इतना बेहद खूबसूरत लग रहा है ये। देखिए भाई की कलाकारी देखिए भाई, ये देखिए बिल्कुल बिल्कुल दरवाजे जैसा लग रहा है। ये देखो दरवाज़ा बन गया, तैयार हो गया ये आइटम। ये देखिए इसकी साइज जो है चालीस इंच में होती है, चालीस इंच की साइज है ये। ये आपको वैसे मार्केट में जाएंगे ख़रीदने के लिए तो ये आपको अमूमन बारह सौ या पंद्रह सौ के समथिंग प्राइस के मिलते हैं। बट यहाँ देखिए जहाँ ये माल बनाया जाता है वहाँ बेहद काफ़ी सस्ते दामों में इसको बेचा जाता है। यहाँ इसकी कॉस्ट है, देखिए बहुत सस्ते दामों में बेचते हैं यहाँ पे। देखिए आप चाहे तो यहाँ से ऑर्डर भी ले सकते हैं, अगर आप मंगवाना चाहें तो यहाँ से भी मिल सकता है, एक पीस भी मिल सकता है, होलसेल में भी मिल सकता है, जितना चाहे उतना मंगवा सकते हैं। ये देखिए अब इसको लकड़ी का हथौड़ा है, उससे हल्का हल्का प्रेस कर रहे हैं ताकि ये अच्छे से चिपक जाए ग्लू जो फेविकोल लगा के रखा हुआ था छड़ी। और ये, ये देखो हल्का हल्का इस पे देखो प्रेस कर रहे हैं, ठोकने से चिपक जाएगा बराबर, ताकि इसको उठाने के बाद कहीं से उभरा हुआ ना दिखे, अच्छे से चिपक जाए, ताकि इसको कैसे भी फोल्ड कर दें तो ये उखड़े ना, ये डिज़ाइन बरकरार रहे। इसलिए ये लगभग डिजाइन्स के सभी काम पूरे हो गए हैं इसमें। बस इसमें पेंट लग जाएगा, पेंट लगने के बाद इसकी फिनिशिंग हो जाएगी, सफाई हो जाएगी, उसके बाद ये प्रोडक्ट मार्केट में जाने के लिए तैयार हो जाएगा।
देखिए देखिए ये तैयार हो गया आइटम, तैयार हो गया। आप मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसा दिखेगा ये तैयार होने के बाद। देखिए जैसा, देखिए ये है, ये कलाकारी है भाई, ये दिख रहा है। हम्म इसे कहते हैं कलाकारी। ये देखो क्या डिज़ाइन लग रही है, खूबसूरत बिल्कुल। तो ठीक है, अब दोस्तों देख लिए कैसे बनते हैं ये, इसको पेस्टिंग करते हैं। तो अगर आप भी मंगवाना चाहते हैं या होलसेल में या रिटेल में, यहाँ पे मिल सकता है, यहाँ पे इसको बनाए जाते हैं। तो कि आप दोस्त <clears throat> देखें कैसे इसको बनाया जाता है। तो आज आपको कुछ मैं इसके बारे में बता दें, जो कि आपको वीडियो ये सब दिखेगा नहीं यूट्यूब पे, पहली बात कोई दिखाता भी नहीं है। तो जैसा कि मैं आपको दिखाया कि कैसे बनाते हैं भाई। देखो रात रात हो गई थी और इन्होंने, इनसे मैं रिक्वेस्ट किया कि भाई देखिए एक पीस बनाइए, आज व्यूवर को दिखाया जाए कैसे बनाते हैं। व्यूवर्स भी पूछ रहे थे कि सर ये वीडियो कैसे बनाते हैं, इसके बारे में बताइए कुछ। तो मुझे लगा चलिए ठीक है, आज हम वीडियो बना देते हैं। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा था कैसे तैयार किया था, वैसे आप भी अगर ना किसी भी प्रकार के डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं, एनीथिंग कुछ भी ऑर्डर भी कर सकते हैं, हम बना भी देंगे, डिज़ाइन किसी भी प्रकार की बनवा देंगे। हमारे पास बहुत से कारीगर काम करते हैं, देख अपने हिसाब से हर डिज़ाइन बनाने में माहिर हैं। तो ठीक है, ओके, अब ठीक है, बाय, ओके।